दोस्तों, अगर आप gujarat से बिलोंग करते हैं और अगर आप डेथ सर्टिफिकेट या फिर बर्थ सर्टिफिकेट ऑनलाइन डाउनलोड करना चाहते हैं तो हम यही इस वीडियो में सीखने वाले हैं। अगर आप gujarat से बिलोंग नहीं करते हैं तो आप इस वीडियो को यहीं पर से स्किप कर सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपने मोबाइल में कोई भी ब्राउज़र ओपन करके टाइप करेंगे eolakh.gujarat.government.in। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी, आप वहां पर से सीधा ही इसमें क्लिक कर लेंगे। उसके बाद कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको डाउनलोड सर्टिफिकेट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद वापस से यहाँ पर डाउनलोड सर्टिफिकेट इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके बाद कुछ इस तरह का आपके पास इंटरफेस आ जाएगा। अगर आप बर्थ सर्टिफिकेट डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप टिक रखेंगे। अगर आप डेथ सर्टिफिकेट डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर टिक रखेंगे। अगर आपको बर्थ सर्टिफिकेट डाउनलोड करना है तो यहाँ पर टिक रख के यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर या फिर मोबाइल नंबर दोनों में से एक सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपके पास एप्लीकेशन नंबर है तो यहाँ पर आप टिक रख कर यहाँ पर आप अपना एप्लीकेशन नंबर डालकर यहाँ पर जिस ईयर में बर्थ हुआ था वो यहाँ पर आप डालकर यहाँ पर सर्च डेटा पर क्लिक करेंगे। लेकिन ज़्यादातर लोगों के पास एप्लीकेशन नंबर नहीं होता है, तो आपने बच्चे के बर्थ के समय हॉस्पिटल में जो भी अपना मोबाइल नंबर दिया था वो मोबाइल नंबर आप डालकर भी बर्थ सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ पर आपको सबसे पहले मोबाइल नंबर पर टिक कर लेना है और उसके बाद वो वाला मोबाइल नंबर आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। यहाँ पर आप ये वाला कैप्चा यहाँ पर फिल करके यहाँ पर नीचे सर्च डेटा पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों, ये बात हुई बर्थ सर्टिफिकेट की। अब हम जानते हैं कि आप डेथ सर्टिफिकेट को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले डेथ पर क्लिक कर देना है। बर्थ सर्टिफिकेट और डेथ सर्टिफिकेट डाउनलोड करने की प्रोसेस दोनों ही सेम है। अगर आप एप्लीकेशन नंबर के आधार से डेथ सर्टिफिकेट डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप एप्लीकेशन नंबर पर क्लिक कर देंगे और उसके बाद यहाँ पर आप एप्लीकेशन नंबर डालकर यहाँ पर जिस ईयर में डेथ हुई थी वो डालकर वो ईयर यहाँ पर डालकर आप सर्च डेटा पर क्लिक कर लेंगे। लेकिन अगर आपके पास डेथ का एप्लीकेशन नंबर नहीं है तो आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर पर क्लिक कर देना है और आपने कब्रिस्तान या फिर श्मशान में जो भी मोबाइल नंबर दिया था, रजिस्टर करवाया था, वो आपको यहाँ पर डाल देना है और यहाँ पर ये वाला कैप्चा एंटर कर देना है और यहाँ पर आपको सर्च डेटा पर क्लिक कर देना है। चलिए मैं ये डिटेल्स एंटर करके आपको सर्टिफिकेट दिखा देता हूँ। जैसे ही आप सर्च डेटा पर क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको डेथ सर्टिफिकेट की डिटेल्स शो कर दी जाएगी, जैसे कि year, register number, application number, DOD, जिसकी डेथ हुई है उसका नाम, उसके मदर का नाम, उसकी फादर का नाम, अगर उसका हस्बैंड हुआ तो उसका नाम और उसकी जेंडर। तो अगर आपको डेथ सर्टिफिकेट डाउनलोड करना है या फिर आपको बर्थ सर्टिफिकेट भी डाउनलोड करना है तो उसमें भी आपको इसी तरह की सभी डिटेल्स जो है वो शो कर दी जाएगी। और डेथ सर्टिफिकेट और बर्थ सर्टिफिकेट में दोनों में ही सबसे लास्ट वाला ऑप्शन होगा एक्शन, उसके नीचे ऑप्शन आपको मिलेगा डाउनलोड वाला, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है।
अब जैसे ही डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो आपका डेथ सर्टिफिकेट जो है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो डेथ सर्टिफिकेट देखने के लिए आप डाउनलोड वाले ऑप्शन पर चले जाएंगे और यहाँ पर आपको सबसे पहला ही डेथ का सर्टिफिकेट जो है वो दिखाई दे जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस तरह आप अगर gujarat स्टेट में रहते हैं तो डेथ सर्टिफिकेट और बर्थ सर्टिफिकेट बहुत ही आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।